हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब? Hope you all are good. और आज मैं बात करने वाला हूँ Realme three Pro के बारे में। काफ़ी लोग प्रेडिक्शन कर रहे हैं इस चीज़ के बारे में कि Realme three Pro कैसा होने वाला है। तो मैं भी थोड़ा सा कंपैरिजन अपना बताता हूँ, अपना ओपिनियन कि Realme three Pro क्या हो सकता है और लॉजिकली सोचे तो कैसा हो सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं इसी वीडियो को। और जो लोग नए आ रहे हो मेरे चैनल पर, प्लीज़ चैनल को subscribe ज़रूर कर देना और वीडियो को एंड तक देखना, काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। यह सबसे पहले बात कर लेते हैं डिस्प्ले के बारे में। डिस्प्ले जो आपको देखने को मिल सकती है टेन एटी पी वाली, जो कि full H D plus display होगी। और एमोलेड डिस्प्ले की बात करें तो वो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, वो आपको देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि इसकी जो प्राइस की बात हो रही है वो लगभग तेरह हज़ार के आसपास हो रही है। और जो कि अगर तेरह हज़ार में फ़ोन आता है तभी ये कॉम्पिटिट कर पाएगा redmi note seven pro को। और यही एक ऐसा फ़ोन है जो शायद इस फ़ोन को कॉम्पिटिट कर सकता है, बाकी किसी में अभी इतनी ताकत नहीं है। गैलेक्सी एम थर्टी भी ले लो, एम ट्वेंटी भी ले लो, इसमें इतनी ज़्यादा चीज़ें नहीं है कि redmi note seven pro को कॉम्पिटिट कर पाए। तो मुझे लगता है कि यही फ़ोन एक ऐसा है जो कंपटीशन दे सकता है इस फ़ोन को। और डिस्प्ले की बात करूँ तो टेन एट्टी पी ही मिलेगी, because cost cutting भी करनी होगी, एमोलेड डिस्प्ले मेरे ख्याल से नहीं मिलेगी। और दोस्तों दूसरी बात करते हैं प्रोसेसर की, तो प्रोसेसर आपको शायद स्नैपड्रैगन का सेवन हंड्रेड टेन देखने को मिल जाएगा, और जो कि redmi note seven pro में आपको स्नैपड्रैगन का सिक्स सेवेंटी फाइव देखने को मिलता है, जो कि थोड़ा सा ज़्यादा है स्नैपड्रैगन के सेवन हंड्रेड टेन से। और मैं कहूँगा कि अगर डेली एवरेज में आप देखेंगे तो डेली डेली में आपको कोई इशू देखने को नहीं मिलेगा कि अगर थोड़ा सा कम भी है तो आपको डेली बेस में कोई इसका इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। दोनों ही प्रोसेसर अपने प्राइस पे काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, और अगर तेरह हज़ार के प्राइस पे आएगा फ़ोन तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा फ़ोन होगा। मतलब स्नैपड्रैगन सेवन हंड्रेड टेन पे कोई ऐसा फ़ोन होगा जो थर्टीन थाउजेंड के प्राइस पे आएगा। दोस्तों उसके बाद जो आता है वो डिज़ाइन आता है। डिज़ाइन के बारे में अगर बात करूँ तो Realme three को आप जानते हैं कि वो शुरुआत से जितने भी फ़ोन दे रहा है, realme one हो गया, Realme two हो गया, Realme two Pro हो गया, ये Realme C one हो गया, सब में आपको प्लास्टिक की डिज़ाइन देखने को मिलती है। और ये अगर मैं स्टाइल में थोड़ा कहूँ तो वो पॉलीकार्बोनेट वाला बैक आपको देखने को मिलता है। तो इस बार भी शायद हमें Realme three Pro में भी यही पॉलीकार्बोनेट वाला डिज़ाइन देखने को मिलेगा, और बस थोड़ा बहुत फिनिशिंग बैक पैनल की चेंज होती है, बाकी तो आपको मिलता तो प्लास्टिक में ही है। तो इस बार भी शायद हमें प्लास्टिक वाला ही देखने को मिलेगा, ग्लास बिल्ट मुश्किल है। हाँ, फ्रेम भले देखने को मिल सकता है मेटल में, बाकी तो बैक आपको प्लास्टिक में ही देखने को मिलेगा। और दोस्तों अगर ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो आपको इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम ना कलर ओ एस सिक्स के साथ देखने को मिलेगा, वो भी एंड्रॉयड नाइन, जो कि मिलना भी चाहिए। आउट ऑफ the box देखने को ये चीज़ें देखने को मिल जाएंगी, जो कि कलर ओ एस फाइव से काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट है और काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव्ड है मैं कहूँगा। और लेकिन काफ़ी ज़्यादा टाइम भी लग गया है इसको लाने में।
और मुझे तो अभी तक अपडेट भी नहीं मिला है Realme to Pro में, और होप यार जल्दी से अपडेट मिल जाए तो मैं भी अपडेट कर लूँ। कलर ओ एस सिक्स का मैं वेट खुद भी कर रहा हूँ। यार अगर बात करें यूएसबी पोर्ट के बारे में तो यूएसबी पोर्ट शायद आपको usb type c देखने को मिल सकती है, और अगर इस बार usb type c देखने को नहीं मिली तो सच में realme को बहुत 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 सारी आ, समझ रहे हो ना आप, मिलने वाली हैं। और मेरे हिसाब से बिल्कुल भी मिलना चाहिए U S B type C, because Redmi Note seven Pro को तभी कॉम्पिटिट कर पाएगा ये, और ये डील ब्रेकर भी हो सकता है। और आने वाले फ्यूचर में भी हम लोगों को usb type c ही देखने को मिलेगी, तो क्यों नहीं दे रहे हो usb type c? मिलना चाहिए, बिल्कुल मिलना चाहिए usb type c. और दोस्तों अगर रैम और रोम की बात करूँ तो वो आपको L P D D R four X देखने को मिल सकती है, जो कि रैम का वेरिएंट होगा। और अगर हम रोम की बात करें तो वो आपको U F S three point zero देखने को मिल सकती है, बट ये सिर्फ सिंगल वेरिएंट में देखने को मिलेगी, जो कि eight G B one twenty eight G B storage के साथ हो सकता है। और फोर जी बी वाला आपको थ्री पॉइंट ज़ीरो के साथ नहीं, लेकिन U F S two point zero के साथ हो सकता है देखने को मिले। और जो कि अगर इस यू एफ एस के साथ देखने को मिलती है तो फिर आपके फ़ोन की स्पीड ना एकदम कमाल की होगी, मस्त चलेगा एकदम, कहीं देखने को लैग वैग नहीं मिलेगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की तो मैं बात करना भूल ही गया, जो कि होने वाला है कैमरा। और अड़तालीस मेगापिक्सल प्लस पाँच मेगापिक्सल का आपको कैमरा देखने को मिल सकता है, जो कि टेक्निकली बारह मेगापिक्सल की आपको फोटो फोटो निकाल करके देगा या इमेज निकाल करके देगा आपको। वो जो अड़तालीस मेगापिक्सल का है वो सोनी का I M X five eighty six sensor के साथ देखने को मिल सकता है। और मैं कहूँगा कि अड़तालीस मेगापिक्सल का सिर्फ और सिर्फ सेंसर लगा देने से काम नहीं चलता है, इमेज प्रोसेसिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अभी जो मेरे पास Realme to Pro है उसमें मुझे एज डिटेक्शन की प्रॉब्लम लगती है, वो भी नाइट में। कभी भी रात में आप फ़ोटो वोटो खींच रहे हो तो उतनी अच्छी पिक्स नहीं आती है जितनी ज़्यादा दिन में आती हैं। जब भी लाइट मिलता है तब ज़्यादा अच्छे से काम कर पाता है, अदरवाइज़ उतना अच्छा काम नहीं करता है। बाकी अगर हम Redmi Note five Pro की बात करें वो ज़्यादा अच्छा काम करते हैं, और जो Redmi Note seven है, Redmi Note seven Pro है, ये सब ज़्यादा एफिशिएंट काम करते हैं, ज़्यादा अच्छे तरीके से काम करते हैं rather than Realme two Pro से। तो मैं कहूँगा कि कैमरा पे सिर्फ और सिर्फ मेगापिक्सल घुसेड़ देने से कुछ नहीं होगा, उनकी प्रोसेसिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो पहले वो सुधारो, मेगापिक्सल बढ़ाने से कुछ भी ज़रूरी नहीं होता है, मतलब कुछ भी इंपॉर्टेंस नहीं रखता है। मेगापिक्सल बढ़ा दिया, डी एस एल आर तो सिर्फ पच्चीस मेगापिक्सल्स की सेंसर्स लगा करके देता है, लेकिन उनकी इमेज प्रोसेसिंग कितनी ज़्यादा अच्छी होती है। तो इमेज प्रोसेसिंग पे ध्यान दें तो वो ज़्यादा बेटर होगा। यार अगर फ्रंट कैमरे की बात करूँ तो आपको सोलह मेगापिक्सल या बीस मेगापिक्सल वाला कैमरा देखने को मिल सकता है। ये एकदम कंफर्म नहीं है, बट इन दोनों में से ही आपको कोई ना कोई ये कैमरा देखने को मिल सकता है। और यार सबसे अलग चीज़ इसमें ये होने वाली है कि इसमें आपको ट्रिपल स्लॉट देखने को मिल जाएगा, जो कि Redmi Note seven Pro में आपको देखने को मिलता है। ये थोड़ी सी एडवांटेज वाली बात हो जाती है इसी Realme three Pro के लिए, जो कि शायद सबके कुछ लोगों के लिए डील ब्रेकर हो सकता है Redmi Note seven Pro।
और यार इसमें three point five M M का जैक देखने को मिल ही जाएगा आप लोगों को, जिसकी आउटपुट काफ़ी ज़्यादा कमाल की है। मैं यूज़ कर रहा हूँ इस चीज़ को Realme to Pro को, तो इनके जो आउटपुट है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे निकल के आते हैं इस चीज़ में, तो खैर काफ़ी ज़्यादा अच्छा है realme। दोस्तों अगर बैटरी के बारे में बात करें तो शायद आपको फोर थाउजेंड एम एच की बैटरी देखने को मिल सकती है और ये शायद वूक चार्ज थ्री को सपोर्ट करती हुई मिलेगी आपको, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इस चीज़ का काफ़ी लोग वेट भी कर रहे थे कि हमें फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट Realme three realme में क्यों नहीं देखने को मिल रहा है, तो शायद Realme three Pro में आपको ये चीज़ देखने को मिल जाएगी। और लगभग लगभग ये कंफर्म था ये, because ये चीज़ जो हमारे india के सी ई ओ हैं माधव सेठ, उन्होंने ही कंफर्म कर दिया था जब भी Realme three का लॉन्च हुआ था। तो शायद हमें Realme three में इस चीज़ का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात हो सकती है। और यार अगर प्रोटेक्शन की बात करें तो शायद आपको इसमें गोरिल्ला ग्लास फाइव या फिर सिक्स देखने को मिल सकता है, जो कि फ्रंट और बैक दोनों में ही देखने को मिल सकता है। बैक में तभी देखने को मिलेगा जब आपको बैक में ग्लास देखने को मिलेगा, अदरवाइज तो फ्रंट में देखने को मिलेगा ही मिलेगा। तो ये तो फ़ोन आएगा तभी पता चलेगा कि कौन सा हमें गोरिल्ला ग्लास या कौन सा हमें प्रोटेक्शन देखने को इसमें मिलता है। यार इतना ही था इस वीडियो के लिए, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वाली वीडियो में। और वीडियो अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को Like ज़रूर करना, share ज़रूर करना अपने दोस्तों के साथ, और लोगों को भी बताओ कि Realme three Pro शायद कैसा होने वाला है और उनको वेट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। मेरे हिसाब से थोड़ा सा वेट करना चाहिए, because जो Redmi Note seven Pro है उसकी भी सेल में कहाँ पे आप कहीं बहुत ही मुश्किल होता है कि आपको फ़ोन मिल पाए। तो ट्राई करते रहो, अगर मिल जाता है तो अच्छी बात है, वरना अप्रैल के फर्स्ट वीक में या टेंथ ऑफ अप्रैल के पहले पहले ये फ़ोन लॉन्च हो जाएगा। तो जब तक के लिए वेट कर लो, शायद ये दो चार कदम आगे ही निकल करके आए Redmi Note seven Pro से, because compete करना है तो कुछ उधर से बंदे डाइवर्ट होकर के इधर आए कि Realme two Pro मैं परचेज़ करूँगा, Realme three Pro मैं परचेज़ करूँगा। हो सकता है मैं भी परचेज़ करूँ, आ, मेरे में शायद कुछ ऑफर मिल सकता है मेरे को। बस दोस्तों इतना ही था इस वीडियो के लिए, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वाली वीडियो में। तब तक के लिए चैनल को subscribe करना ना भूलिएगा और वीडियो को Like करना, share करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, और जा कर के मुझे फॉलो कर लीजिए बाकी सारे आ, बाकी सारे सोशल मीडिया पे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।